नेक्स्ट है हमारे पास कंडेंसेशन polymers. देखिए कंडेंसेशन polymers में हमारे पास क्या पढ़ा था हमने पीछे कि जब दो मॉलिक्यूल आपस में मिलेंगे तो वहां से छोटे-छोटे मॉलिक्यूल रिलीज हो जाएंगे, लाइक वाटर का मॉलिक्यूल वहां से क्या हो सकता है, रिलीज हो सकता है। ऐसे polymers को क्या बोला जाएगा, कंडेंसेशन polymers. तो कंडेंसेशन polymers के जो हमें एग्जाम्पल पढ़ने हैं वो यहाँ पर मैंने लिख दिए हैं। पॉलीअमाइड्स में तीन पढ़ने हैं हमें। देखिए पॉलीअमाइड का मतलब यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप होगा अमाइड, कौन सा होगा, अमाइड। नाइलॉन सिक्स सिक्स पढ़ना है, नाइलॉन सिक्स टेन पढ़ना है और nylon six that is also known as Parylene वो पढ़ना है हमें। फिर पढ़ने हमें पॉलीएस्टर्स। पॉलीएस्टर्स में दो पढ़ने हैं हमें, टेरिलीन जिसको डेक्रोन भी बोलते हैं और एक आएगा ग्लिप्टल। फिर पढ़ने हमें फिनोल फॉर्मल्डिहाइड, मतलब फॉर्मल्डिहाइड के पॉलीमर, उसमें बैकेलाइट आएगा और हमारे पास मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर आएगा। तो ये पांच छह polymers और हमें पढ़ने हैं किसके अंदर, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन के अंदर। तो चलिए बारी बारी इनको अब पढ़ लेते हैं हम। तो सबसे पहले पढ़ते हैं नाइलॉन सिक्स सिक्स क्या होता है, कैसे बनेगा हमारे पास। Let's go. Nylon six six, पहले नाइलॉन वर्ड से थोड़ा सा समझ लेते हैं क्या है ये। जो नाइलॉन सिक्स सिक्स जब पहली बार डिस्कवर हुआ तो नाई से न्यूयॉर्क, लोन से लंदन, लंदन और न्यूयॉर्क में ये बना था, इसलिए इसका नाम पड़ा नाइलॉन। सिक्स सिक्स का मतलब है इसकी मोनोमर यूनिट में छह छह कार्बन है। तो इसकी मोनोमर यूनिट याद कर लेते हैं पहले। हमारे पास क्या है, hexamethylene diamine, hexamethylene diamine plus जो इसकी दूसरी मोनोमर यूनिट है वो है एडिपिक एसिड। बच्चे कौन सा है, एडिपिक एसिड। इनसे मिलकर नाइलॉन सिक्स सिक्स बनता है। अब हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन का देखिए, मतलब मिथाइलिन का मतलब है C H two group, hexa मतलब छह बार, एक दो तीन चार पांच छह। डाइअमीन मतलब इधर भी एन एच टू लगा दो और इधर भी क्या लगा दो, एन एच टू। एडिपिक एसिड का मतलब है, देखिए चार कार्बन लिखो पहले तो C H two, C H two, C H two, C H two, इधर भी सी ओ ओ एच लगा दीजिए आप और इधर भी क्या लगा दीजिए सी ओ ओ एच। अब ध्यान से समझो, इधर भी टोटल कार्बन कितने हैं, छह कार्बन, इधर भी टोटल कार्बन कितने हैं, छह, इसलिए नाम आया सिक्स सिक्स, मतलब दोनों इसकी मोनोमर यूनिट में बच्चे छह छह कार्बन हमारे पास प्रेजेंट होंगे। अब इसकी पॉलीमराइजेशन करते हैं, इसकी भी एन यूनिट लेनी पड़ेगी हमें और इसकी भी कितनी यूनिट लेनी पड़ेगी, एन यूनिट्स। तो देखो आप पॉलीमराइजेशन करते टाइम क्या करोगे, एन एच टू में से एक एच और यहाँ से ओ एच, तो यहाँ से कौन बाहर हो जाएगा? पानी, पानी। अब सर कितने पानी बाहर होंगे टोटल? तो आंसर आएगा two N minus one water molecules. Total पानी इसके एन मिलाकर इसके एन मिलाकर कितने पानी यहाँ से निकलेंगे बाहर? Two N minus one water molecule. अब बनेगा किस तरह से, देखो यहाँ से चलते हैं, एन एच एन एच, यहाँ से ये पानी तो चला गया, इसको तो मिटा देंगे हम यहाँ से, फिर आएगा सी ओ, फिर सी ओ, फिर सी एच टू चार बार, C H two, C H two, C H two, C H two, फिर सी डबल बॉन्ड ओ। अब आप खुद से सोचिए, यहाँ पर भी तो पॉलीमराइजेशन होगी ना, जैसे यहाँ पर एन एच ओ आएगा और यहाँ से पानी मॉलिक्यूल बाहर हो जाएगा, तो इसको हम एज it is छोड़ देते हैं, ओ एच को हटाकर छोड़ दिया ऐसे बॉन्ड लगाकर, ठीक है। अब एन एच से इधर देखो कितने कार्बन है, दो दो चार दो छह, तो छह है तो एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक लिखा मैंने, दो दो चार दो छह। अब इधर देखो एन एच टू में से जो एक एच होगी वो तो यहाँ से पानी बनाकर बाहर चली जाएगी, तो यहाँ पर लिखेंगे एन एच और ऐसे करके छोड़ देंगे आप, ऐसे करके क्या कर देंगे, छोड़ देंगे। क्लियर है। अब देखो यहाँ पर कौन सा लिंकेज बन रही है, यहाँ पर अमाइड, बोलिए क्या बन रहा है बच्चे, यहाँ पर अमाइड, इसलिए जाना जाता है इनको एज अ पॉलीअमाइड्स। क्या जाना जाता है इनको, पॉलीअमाइड। जो ये नीचे बना है ये बन गया हमारे पास नाइलॉन सिक्स सिक्स। क्या बन गया है, नाइलॉन सिक्स सिक्स। किससे मिलकर बनेगा, हेक्सामिथाइलिन डायमीन और एडिपिक एसिड से मिलकर बनेगा। अब इसको हम कंबाइंड फॉर्म में भी लिख सकते हैं। देखो यहाँ पर कितने कार्बन है, छह, तो मैंने लिख दिया सी एच टू छह बार ऐसे करके। फिर यहाँ पर कौन जुड़ा हुआ है, एन एच, एन एच, यहाँ पर ब्रैकेट बंद आ गया। फिर यहाँ पर एन एच सी ओ है तो यहाँ पर एन एच सी ओ आ जाएगा। फिर कितने कार्बन आ गए, चार, तो सी एच टू कितनी बार आ गया, चार बार। फिर सी ओ को ऐसे करके छोड़ दिया, ठीक है। तो ये क्या होना आ गया मेरे पास, नाइलॉन सिक्स सिक्स। इस तरह से आपको नाइलॉन सिक्स सिक्स बनाना है। अब ये कंडेंसेशन पॉलीमर क्यों है, क्योंकि यहाँ पर देखो वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल रहा है, तो क्या कहलाएगा, कंडेंसेशन पॉलीमर कहलाएगा। तो चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, वो आता है हमारे पास नाइलॉन सिक्स टेन। पीछे वाला क्या था, नाइलॉन सिक्स सिक्स, अब आ गया हमारे पास nylon six ten. Let us see ये कैसे बनेगा। फिर से नाइलॉन सिक्स का मतलब इसमें छह कार्बन हो गए, नाइलॉन टेन का मतलब यहाँ पर टेन कार्बन होंगे। तो इसके मोनोमर लिख लेते हैं भाई, पहले क्या क्या होंगे, हेक्सा मिथाइलिन डाई अमीन आ जाएगा फिर से, प्लस प्लस प्लस। अब टेन कार्बन का जो एसिड होता है वो तो उसको बोला जाता है सेबेसिक एसिड, सेबेसिक एसिड। अब यदि आप ध्यान से समझ पा रहे हो तो हेक्सामिथाइलिन को मैं ऐसे लिख दूं एक बार, सी एच टू छह बार। यस और नो बच्चे अब तो समझ जाएंगे ना।
डाइअमीन मतलब यहाँ पर आ जाएगा NH2, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा NH2। Clear है कहानी यहाँ तक की? अब 10 का मतलब आएँगे इसमें 10 कार्बन, सेबेसिक एसिड में कितने कार्बन आएँगे 10। अब 10 में से यहाँ COH होगा, यहाँ COH होगा, बीच में कितने कार्बन आएँगे 8। तो मैं बीच में CH2 लिखकर कितना लिख दूँ यहाँ पर 8 लिख देता हूं पहले, ठीक है यहाँ तक की कहानी। अब मैं लिख देता हूं यहाँ पर C O O H, C O O H। Clear है कहानी? ये हो गया हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन, टोटल 6 कार्बन है। ये हो गया सेबेसिक एसिड, टोटल कितने कार्बन है 10। अब इसके भी कितने मॉलिक्यूल लोगे एन, इसके भी कितने मॉलिक्यूल लोगे एन, और क्या करवा देंगे पॉलीमराइजेशन, हीट करेंगे इनको जब तो कंडेंसेशन हो जाएगी। तो बताइए कितने वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होंगे यहाँ से, two N minus one water molecule क्या हो जाएँगे यहाँ से बाहर हो जाएँगे, ठीक है कहानी। अब फिर से क्या करेंगे आप, यहाँ से हटाएँगे एच, यहाँ से ओ एच, भाई साहब पानी भाग जा यहाँ से बाहर, यहाँ से हटाएँगे ओ एच, है ना, यहाँ से हटाएँगे बच्चे एच, ठीक है। तो बोलो अब क्या बन जाएगा, N H, that is N H, C H two छह बार, सी एच टू छह बार, then N H, then N H, then C double bond O, C double bond O, C H two आठ बार, सी एच टू आठ बार, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ से हो जाएगी पॉलीमराइजेशन। हेंस ये क्या बन गया नाइलॉन 610। अब बोलिए यहाँ पर कौन सा लिंकेज हो रहा है, ये अमाइड बॉन्ड है या नहीं है, इसलिए इसको भी क्या बोला जाएगा बच्चे, पॉलीअमाइड बोला जाएगा। क्या बोलेंगे इसको, पॉलीअमाइड। तो ये था नाइलॉन 610 जो हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन और सेबेसिक एसिड से मिलकर बनेगा। तो चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं स्टूडेंट कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में। नाइलॉन 6 भाई इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, परलोन इसको बोला जाता है जनरली। खुद से सोचिए भाई, नाइलॉन 6 मतलब कितने कार्बन होंगे, 6 कार्बन, बस और कुछ नहीं, कहानी खत्म यहां से, ठीक। तो देखो अब नाइलॉन 6 का जो मोनोमर होता है हमारे पास वो होता है कैप्रोलेक्टम। क्या होता है, कैप्रोलेक्टम। मतलब कैप्रोलेक्टम से हमारे पास क्या बनेगा बच्चे, नाइलॉन 6 बनेगा, ठीक है। अब किस तरह से बनेगा देखते हैं एक बार। कैप्रोलेक्टम समझने के लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि छह सात मेंबर बना लो एक बार रिंग, 1 2 3 4 5 6 7, सात मेंबर रिंग बना लो एक बार।
हम्म, हाँ हाँ क्या बात है भाई, क्या बात है भाई, क्या बात है। देखो सात मेंबर हो गया नहीं होंगे टोटल, काउंट करो एक बार, एक दो तीन चार पाँच छः सात। कैप्रोलेक्टम सिखा रहा हूँ मैं आपको बनाना, आपको आसानी से याद हो जाएगा। इसको मिटा दीजिए भाई साहब को, यहाँ पर लगा दीजिए नाइट्रोजन और इसके ऊपर होगी हाइड्रोजन, ठीक है। इस भाई साहब की जगह लिख दीजिए यहाँ पर कार्बन, डबल बॉन्ड ओ कर दीजिए। बाकी तो कार्बन है ही, ये बाकी सभी कार्बन है। देखो C H two, C H two, C H two, C H two, C H two. तो this is known as caprolactam. इसको क्या बोलते हैं बच्चे हम? कैप्रोलेक्टम बोलते हैं। इस, इसमें देखो टोटल कार्बन छः है या नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छः, कितने कार्बन है? छः। क्लियर है। जब हम इस कैप्रोलेक्टम में पानी डालकर हीट करते हैं बच्चे, तो होता क्या है एक्चुअल में, यहां से बॉन्ड की क्लीवेज हो जाती है। देखो यहां से, यहां से बॉन्ड तोड़ देना है आपको, तो क्या बनेगा यहां से देखिए एन एच, अब ये एन एच पानी में से हाइड्रोजन को खींच लेगा तो एन एच थ्री पॉजिटिव बन जाता है एक बार के लिए। फिर C H two, C H two, C H two, C H two, C H two कितनी बार आएगा? पांच बार। तो C H two, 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 फिर आएगा सी ओ, और ये ऑक्सीजन पानी में से ले लेगा तो क्या बन जाएगा? सी ओ ओ नेगेटिव। एक बार के लिए आयनिक फॉर्म बनती है बीच में, लेकिन जब आप फर्दर हीट करते हो तो ये पॉलीमराइज करने लग जाता है आपस में। अब कितनी यूनिट ली हमने इसकी बच्चे? एन यूनिट्स, एन यूनिट्स, तो कितना पानी निकलेगा? एन माइनस वन वाटर बाहर हो जाएंगे यहाँ से। टोटल यूनिट जितनी लेते हो ना आप, जैसे पहले में एन इसकी लेते थे, एन इसकी, तो टू एन में से एक घटा दो तो टू एन माइनस वन पानी निकलेंगे। यहाँ से कितना पानी निकलेगा? एन माइनस वन वाटर यहाँ से क्या हो जाएगा? रिलीज। अब आप खुद से सोचो, जब हम पॉलीअमाइड पढ़ते थे तो सीओ का जो ओ एच वो उड़ जाता था, ये ओ एच उड़ जाएगा तो यहाँ पर बच जाएगा C double bond O. C H two कितनी बार है बच्चे? पांच बार, तो मैं लिख दूं सी एच टू को पांच बार। आगे यहां से क्या निकलता था याद करो, एन एच टू का एच निकलती थी तो यहां पर बच जाता था एन एच। हेंस अब ये पॉलीमराइजेशन कर लेगा, यहां पर इसकी एन यूनिट अटैच हो जाएंगी। दिस इज नाइलॉन सिक्स। ये क्या कहलाएगा हमारे पास? नाइलॉन सिक्स कहलाएगा। एक बार फिर देखते हैं, कैप्रोलेक्टम का मतलब है सेवन मेंबर्ड रिंग होती है हमारे पास, जहां पर एक जगह एन एच एक जगह सी ओ होता है, तो this is known as caprolactam. Water डालकर जब हम हीट करते हैं तो यहाँ पर आयनिक कंपाउंड बनता है हमारे पास, कैटायन और एनायन होता है हमारे पास। फिर फर्दर हम हीट करते हैं तो यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो जाता है और पॉलीमराइजेशन करने के बाद हमारे पास क्या बन जाता है? नाइलॉन सिक्स बन जाता है। इस नाइलॉन सिक्स को पैरलोन भी बोलते हैं। क्या भी बोलते हैं? पैरलोन, परलोन या फिर पैरालोन याद रखेंगे आपको। बनेगा किससे? कैप्रोलेक्टम से।
चलिए नेक्स्ट कंडेंसेशन पॉलीमर की तरफ बढ़ते हैं। क्या होगा हमारे पास? That is also known as terylene Dacron. इसको याद करने की ट्रिक अभी टेढ़ा, टेढ़ा सर, टेढ़ा मतलब टे से भाई टेरिलीन, ढा से डेक्रोन, टेढ़ा डेक्रोन, याद हो जाएगा आपको कि टेरिलीन ही डेक्रोन होता। चलो याद करते हैं, यहां से करते हैं। यहाँ इसका मतलब बच्चे ई से इथाइलिन ग्लाइकोल, इथाइलिन ग्लाइकोल मतलब C H two, C H two O H, ये कहलाता है ethylene glycol, ethylene glycol. Ethane one two diol बोल सकते हैं ना इसको, इथेन वन टू पे डाइओल। इसकी मोनोमर यूनिट मैं आपको याद करवा रहा हूं, प्लस प्लस टर, टर से होता है terephthalic acid, terephthalic acid. Terephthalic acid का मतलब होता है बच्चे बेंजीन में आप पैरा पोजीशन पे सी ओ एच लगा दो, देखो सी ओ ओ एच, इसके पैरा पे देखो, पैरा पे सी ओ ओ एच, इस तरह से, तो ये इसके मोनोमर हो गए हैं। क्या हो गए हैं इसके मोनोमर। कितनी यूनिट ले लेंगे इसकी, एन, इसकी भी कितनी यूनिट्स ले लेंगे हम, एन यूनिट्स ले लेंगे। तो इसके मोनोमर याद करिए एक बार टेरिलीन के, ई से इथाइलिन ग्लाइकोल, इथाइलिन ग्लाइकोल, टर से टरथैलिक एसिड, मतलब पैरा पोजीशन पे जब सी ओ एच ग्रुप लगे हों दो, एक यहाँ एक यहाँ, तो ये टरथैलिक एसिड होता है। अब इसकी करेंगे पॉलीमराइजेशन बच्चे, क्या करेंगे यहाँ से पॉलीमराइजेशन कैसे होगी, देखिए एसिड वाली साइड से आएगा ओ एच, यहां से आएगा एच, ठीक है भाई। जिसको नहीं पता कि यहां से ओ एच क्यों आएगा वो एस्टर वाली वीडियो देखे, वहां पर मैकेनिज्म में आपको पता चलेगा कि एसिड यहां से ओ एच किस तरह से देता है या नहीं भी देता है, ठीक है, पता चल जाएगा आपको अच्छे से वहां पर। तो यहां से एच, यहां से ओ एच, तो बच्चे क्या बन गया है, पानी। क्या बन गया है, पानी। तो पानी भाई कितने पानी निकलेंगे यहां से, आप कमेंट में जाकर बताएं हमें, यहां से कितने वाटर निकलेंगे मैं आपको नहीं बता रहा हूं, ठीक है। तो देखिए पॉलीमर बनाते हैं यहाँ पर, चलिए यहीं से शुरुआत करते हैं। O O then C O then C O, ये बन गया, देखो O then C O, C O के साथ कौन अटैच है यहाँ पर, बेंजीन अटैच है, फिर सी डबल बॉन्ड ओ। खुद से सोचिए ये ओ एच तो आगे पॉलीमराइजेशन कर लेगा, तो ये तो लिखना जरूरी नहीं है, तो यहां से ब्रैकेट कर दोगे बंद, ठीक है। यहाँ की जो एच है वो आगे पॉलीमराइजेशन कर दोगे तो ये लिखनी जरूरी नहीं है, तो यहाँ पर आप सॉरी हाँ ओ तक आ चुके, तो ओ के बाद आएगा बच्चे C H two, C H two, आगे आएगा सी एच टू, फिर आगे आएगा इस एच को तो लिखना जरूरी नहीं है ना, यहाँ ओ लिखकर ब्रैकेट क्या कर दोगे, बंद कर दोगे। तो अब देखो यहां पर ये क्या कौन सा लिंक है बच्चे, ये, ये कौन सा लिंक है, एस्टर लिंक, इसलिए इनको क्या बोला जाता है जनरली पॉलीएस्टर्स बोलते हैं।
क्या बोलते हैं? पॉलीएस्टर्स बोला जाता है। तो अब ये बन गया हमारे पास डेक्रोन, दैट इज टेरिलीन। क्या बन गया है? Dacron, that is terylene. Clear है बच्चे डेक्रोन की कहानी? अब टेरिलीन का कपड़ा आपने सुना होगा, टेरीकोट का कपड़ा है, कपड़ा बनाने में, ये पर्दे वगैरह बनाने में जनरली ये टेरिलीन यूज हो जाता है। यूजेज आप बुक में से पढ़ लेना भाई, आपके पास जो भी अवेलेबल है। हम पढ़ रहे हैं कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन, ठीक है। तो ये था हमारे पास टेरिलीन। अब आगे बढ़ते हैं ग्लिप्टल पे। किस पे पढ़ते हैं? बढ़ते हैं बच्चे ग्लिप्टल, ग्लिप्टल, अल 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 अल, ग्लिप्टल। चलिए ग्लिप्टल, ग्लिप्टल क्या कहता है सुनिए इसको ध्यान से। ये जो पीछे किया ना अभी अभी हमने टेढ़ा, टेढ़े का भाई है ग्लिप्टल, बस टेढ़े का भाई कौन है? ग्लिप्टल, ठीक है। कैसे सर? इसमें भी बच्चे आपको इथाइलिन ग्लाइकोल लेनी है, ये ले ली भाई इथाइलिन ग्लाइकोल, ठीक है। इसमें भी आपको वही बेंजीन लेना है, वही सी ओ ओ एच लेना है, लेकिन अब की बार सी ओ ओ एच होना चाहिए ऑर्थो पोजीशन पे, मतलब एडजेसेंट कार्बन पे होने चाहिए। वहां तो यहां और यहां था, यहां पर एडजेसेंट कार्बन पे होना चाहिए। इनसे मिलकर बनेगा ग्लिप्टोल, ग्लिप्टल। अच्छा, इसकी जगह आप ग्लिसरॉल भी ले सकते हो आप, C H two C H C H two O H O H O H, ये भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और इसकी जगह यहाँ पर एसिड की जगह आप एस्टर भी ले सकते हो। क्या भी ले सकते हो? एस्टर भी, ठीक है, वो भी ग्लिप्टल ही बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? वो भी ग्लिप्टल। यहाँ क्या ले सकते हो? ग्लिसरॉल। सर फिर ग्लिसरॉल लेने से पता है क्या हो जाएगा, मैं, मैं बता देता हूँ एक बार। ये पहले इसकी पॉलीमराइजेशन कर लेते हैं हम। ग्लिसरॉल लेने से क्या होगा, क्या बोल रहा हूं मैं, ग्लिसरॉल है और यहाँ एस्टर है, तब भी क्या कहलाएगा हमारे पास? ग्लिप्टल ही कहलाएगा। हम लेकिन ग्लिप्टल में कौन से मोनोमर लेकर समझ रहे हैं? इथाइलिन ग्लाइकोल, और इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है बच्चे phthalic acid. This is known as phthalic acid. पहले वाला कौन सा था? टरथैलिक एसिड। ये कौन सा है? Phthalic acid. चलें फिर पॉलीमराइजेशन करने। हाँ जी सर, चलो चलो चलो। एन यूनिट इसकी, एन यूनिट इसकी, पानी कितने आएंगे यहां से आप कमेंट में जाकर बताएंगे, ठीक है। फिर से बच्चे यहां से ओ एच, यहां से एच, पानी रे पानी, यहां से एच, यहां से ओ एच बाहर चले जाएंगे। तो चलिए फिर पॉलीमर बनाते हैं। O then O, C H two C H two C H two C H two O O C double bond O C double bond O, ठीक है। फिर यहां पर रिंग को बेचारी को नीचे लटका दो, चलिए भाई चलिए, शाबाश। फिर सी डबल बॉन्ड ओ, फिर ये तो एच तो भाग ही गया, this is N number of units, ठीक है। अब देखिए यहां पर भी तो एस्टर लिंकेज है बच्चे, इसलिए इसको भी क्या बोला जाएगा? पॉलीएस्टर। क्या बोलेंगे? Polyester, and this is known as glyptal.
अब सुनो, मैंने कहा था कि ग्लिसरॉल भी ले सकते हो आप। अब ये तो लीनियर चेन बन रही है, देखो चेन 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 सीधी चेन बनती जाएगी। अब यदि आप C H two C H O H या C H two O H ले लोगे उस टाइम पे, ठीक है, उस टाइम पे यहाँ पर भी तो पॉलीमराइजेशन हो सकती है, देखो यहाँ पर भी, तो इसका मतलब यहाँ पर भी ब्रांच चलेगी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। उस टाइम पे आपको ब्रांच्ड ग्लिप्टल मिलेगा। क्या मिलेगा बच्चे उस टाइम पे आपको? ब्रांच्ड ग्लिप्टल मिलेगा, ठीक है। तो क्या are you able to find the difference between glyptal and that was टेढ़ा I think terylene Dacron. बस यहाँ पर कौन सा एसिड ले रहे हैं हम? थैलिक एसिड। और वहां कौन सा एसिड ले रहे थे? टरथैलिक एसिड। ये थे हमारे पास पॉलीएस्टर्स के एग्जाम्पल्स। तो चलिए नेक्स्ट पॉलीमर की तरफ बढ़ते हैं भाई। स्टार लगा लीजिए इसके ऊपर जितने आप लगा सकते हो। Phenol formaldehyde polymer that is also known as Bakelite. आज क्लास में जहर होने वाला है भाई, यहाँ पर कतई जहर हो जाएगा आज जब हम फिनोल फॉर्मल्डिहाइड से बैकेलाइट बनाएंगे। सबसे पुराना सिंथेटिक पॉलीमर है ये, सबसे पुराना है। क्रॉस्ड लिंक्ड पॉलीमर का ये एग्जाम्पल है। मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट इसका बहुत ज्यादा हाई होता है। चलिए समझ लेते हैं एक बार कैसे बनेगा। फिनोल लिखिए भाई आप, फिनोल देखिए ये ले लिया हमने फिनोल, ऑर्गेनिक आएगी भाई थोड़ी सी इसके बीच में, उसके साथ ले लीजिए एल्डिहाइड, फॉर्मल्डिहाइड, वो भी C double bond O H H, ठीक है। ये रिएक्शन करने के बाद देखिए क्या बनाएंगे। आपको पता है फिनोल की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में जब फिनोल रेजोनेंस करती है तो या तो आता है ऑर्थो पे नेगेटिव चार्ज या आता है पैरा पे नेगेटिव चार्ज। तो ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है कौन? फिनोल। इसका मतलब अब जो ये फॉर्मल्डिहाइड है एक बार तो ऑर्थो पोजीशन पे लगेगा, एक बार कहाँ लगेगा? पैरा पोजीशन पे। तो लगा दें, चलो फिर कैसे लगाना है वो देखिए ध्यान से। ये रिंग रहेगी एज इट इज, यहाँ पर ओ OH, अब देखो सी एच टू है, अब यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन पे एच है या नहीं है, वो एच लग जाएगी यहाँ बच्चे, देखिए यहाँ पर ये एच यहाँ, तो क्या लग जाएगा यहाँ पर C H two, C H two और ये एच यहाँ, तो क्या लग जाएगा ओ एच। एक तो लग गया ऑर्थो पे, सर पैरा पे भी तो लग सकता है, तो आंसर आएगा भाई हाँ जी बिल्कुल लग सकता है यहाँ पर। तो एक बार लगा देते हैं बच्चे ओ एच पैरा पे C H two O H. मतलब फिनोल और फॉर्मल्डिहाइड से पहले तो आपके पास बनेगा ये। यहां से शुरुआत होती है पॉलीमराइजेशन की। किसकी शुरुआत होती है? पॉलीमराइजेशन की। तो चलो मैं अब की बार ऑर्थो वाला आइसोमर लेकर पॉलीमराइजेशन समझा रहा हूं आपको कैसे होगी, ठीक है। तो देखते हैं बच्चे, देखिए यहाँ पर है ring as it is, O H, यहाँ पर है C H two O H. एक बार और लिख दूं मैं, समझ लीजिए भाई, अब बुक में एज it is देर का समझा नहीं रखा, ठीक है। O H C H two O H, then यहाँ पर बन गया है O H C H two O H. देखिए इसको ध्यान से भाई, देखिए देखिए, ठीक है, क्लियर है ना कहानी। अब देखिए यहाँ पर होगा क्या, यहाँ पर है बच्चे एच, यहाँ पर है बच्चे एच, तो यहाँ से बनेगा बच्चे पानी रे पानी तेरी यही कहानी, ठीक है, ये आगे एच बनाएगा, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर क्या बन जाएगा हमारे पास, देखिए रिंग रहेगी एज it is, यहाँ पर ओ एच, ये यहाँ से पॉलीमराइजेशन करेगा, यहाँ पर आ जाएगा बच्चे सी एच टू, देखो सी एच टू बच जाएगा, फिर आगे आ जाएगा बॉन्ड, फिर से आ जाएगी आपके पास रिंग, यहाँ पर आ जाएगा ओ एच, फिर से आ जाएगा सी एच टू, फिर से आ जाएगी आपके पास ring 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 ring, यहाँ आ जाएगा ओ एच, यहाँ पर सी एच टू, और ये आगे क्या करेगा, पॉलीमराइजेशन। क्या करेगा, पॉलीमराइजेशन। क्या आप ये लीनियर पॉलीमर अब बना लेंगे जैसा मैंने बनाया है? क्या आप ये लीनियर पॉलीमर अब बना लेंगे जैसा मैंने बनाया है यहाँ पर? यस और नो, ठीक है। अब ये बनेगा किससे बच्चे, ये बनेगा इससे, देखो ऑर्थो वाले आइसोमर से, ring as it is, O H C H two O H, इसकी टू एन यूनिट ले लेता हूं मैं, टू एन जोड़ने के लिए। तो यहां पर कितने पानी निकल जाएंगे बच्चे, टू एन माइनस वन पानी रिलीज हो जाएंगे, ठीक है, माइनस इसके टू एन यूनिट ली, इसके टू एन यूनिट ऐसे जुड़ेंगे, देखिए ऐसे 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 ऐसे, और ये बन जाएगा। सर आपने तो बोला था पीछे, जहां तक हमें ध्यान में आ रहा है कि बैकेलाइट तो क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर हो रहा है, होता है, क्या होता है Bakelite, crossed linked polymer. But sir ये तो क्रॉस्ड लिंक्ड पॉलीमर नहीं दिख रहा, ये तो लीनियर चेन दिख रही है। तो आंसर है हाँ बच्चे, ये अभी बैकेलाइट नहीं बना, अभी ये क्या बनी है, लीनियर चेन बनी है। इस लीनियर चेन को नोवोलैक बोलते हैं। भाई एक एक नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं आपके पास, क्या बोलते हैं इस लीनियर चेन को, नोवोलैक बोलते हैं। जब फिनोल फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर आपस में मिलकर लीनियर चेन बना लेते हैं, उस लीनियर चेन को बोला जाता है नोवोलैक। नोवोलैक क्या बोलते हैं, नोवोलैक, नोवोलैक, ठीक है, नोवोलैक। चलिए फिर सर फॉर्मल्डिहाइड बना, समय तो ये बनाकर दिखाइए आप एक बार बैकेलाइट। चलो भाई अब नोवोलैक अपने दिमाग में रख लीजिए, इसकी स्ट्रक्चर कैसी है नोवोलैक की। फिर बढ़ते हैं हम आगे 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 बढ़ते हैं। चलिए भाई नोवोलैक मैं यहाँ पर बना रहा हूँ एक बार, अभी अभी जो हमने बनाया था नोवोलैक, चलिए ये आ गई है रिंग एज it is, यहाँ पर ओ एच बॉन्डिंग यहाँ से होगी, यहाँ पर आएगा बच्चे सी एच टू, यहाँ पर आएगी रिंग, और यहाँ पर आ जाएगा बच्चे ओ एच, यहाँ सी एच टू, देन रिंग रहेगी बच्चे एज इट इज, फिर आ जाएगा यहाँ पर ओ एच। भाई कुछ भूल जाऊं तो उसके लिए माफी है भाई, ठीक है, लिखना वगैरह कुछ भूल गया तो उसके लिए मुझे कर देना आप लोग माफ। चलिए ये कौन था? नोवोलैक, दिस इज नोवोलैक। अब नोवोलैक जब रिएक्शन करता है फिर से फॉर्मल्डिहाइड से बच्चे, किससे? फॉर्मल्डिहाइड की एन यूनिट से, फिर फर्दर पॉलीमराइजेशन होती इसके आगे फिर, ठीक है, एन यूनिट ले लो इसकी, एन यूनिट ले लो इसकी, तो टू एन माइनस वन पानी फिर से क्या हो जाएगा बाहर। अब की बार बैकेलाइट बनेगा, क्या बनेगा अब की बार? बैकेलाइट बनेगा, यस और नो। अब देखो, अब ये कोपोलीमराइजेशन का एग्जांपल है या नहीं है, या फॉर्मल्डिहाइड अलग है और ये बंदा खुद अलग है, तो कोपोलीमराइजेशन होगी या नहीं होगी? हाँ जी सर होगी। तो बताइए भाई, अब आप सीख लीजिए मेरे से बनाना कि किस तरह से बैकेलाइट बनाया जाता है। बच्चे मोस्टली करते हैं इसमें गलतियां, तो अब बनाते हैं बैकेलाइट की स्ट्रक्चर कैसे बनेगी। पहले नोवोलैक बना लो एज इट इज, मैं तीन का ही ले रहा हूँ भाई नोवोलैक, अब की बार कितने का ले रहा हूँ? तीन का। चलो O H C H two, ठीक है, सीख लीजिए भाई बैकेलाइट कैसे बनेगा। यहाँ से बच्चों को समझ में नहीं आता बैकेलाइट, आज समझा देंगे आपको, बिल्कुल हलवा बना देंगे भाई चीज़ों का आपके लिए, ठीक है। ये आ गई बच्चे रिंग रिंग रिंग, इसको मैं एक बार छोटा लिख दूं, ठीक है, टू एन माइनस वन क्या बच्चे पानी, यहाँ आ गया ओ एच, यहाँ आ गया सी एच टू, हैंस ये पॉलीमराइजेशन होगी, यहाँ से पॉलीमर। अब करना है आपको शीशा लगा दो भाई बीच में, शीशा मिरर मिरर, और इसको नीचे बना दो एज इट इज। चलो भाई मिरर लगाएं, हैं, चलो चल मेरे घोड़े धक धक धक, ओ एच नीचे आ जाएगा, ये ऊपर है, सी एच टू आ जाएगा यहाँ, सी एच टू आ जाएगा यहाँ। फिर मिरर लगा दो भाई अब नीचे की तरफ साइड, मिरर टेन टन ओ एच। चलिए भाई चलिए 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 चलिए, कैसे कैसे कैसे, हाँ सी एच टू देन टें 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 ring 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 then C H two. बोलिए ऐसे शीशा लगा लेंगे नहीं लगा लेंगे, यहाँ आ जाएगा बच्चे ओ एच। पहले तो ये बताओ ये शीशा लगा लेंगे नहीं लगा लेंगे, यहाँ पर इस तरह से पॉलीमराइजेशन हो जाएगी। इसका मिरर इमेज बना दिया मैंने नीचे, क्या बना दिया भाई, इसका मिरर इमेज मैंने नीचे बना दिया है, ठीक है। बोलिए आप ऐसा कर लेंगे या नहीं कर लेंगे? हाँ जी सर बिल्कुल कर लेंगे, कर लेंगे, ठीक है। अब करना क्या बच्चे, इसको इस कार्बन को इस कार्बन को मिला दीजिए, इस कार्बन को इस कार्बन को मिला दीजिए, इस कार्बन को इस कार्बन को मिला दीजिए, और बीच में लिख दीजिए इनके सी एच टू, बीच में लिख दीजिए इनके सी एच टू, बीच में लिख दीजिए इनके सी एच टू। हैंस ये जो बना है ये बैकेलाइट है बच्चे, ये क्या है बच्चा, बैकेलाइट। सर समझ में नहीं आया सर कैसे बना है, बनाना तो आपको सीख गए कैसे। अब ये सी एच टू देखो कहां से आया है, क्योंकि हम दोबारा से फॉर्मल्डिहाइड डाल रहे हैं नहीं डाल रहे हैं इसके अंदर। अब देखो ऑर्थो पोजीशन तो इसकी ऑक्यूपाई है, ऑर्थो पे तो ये लगा हुआ है, तो अब पोजीशन कौन सी बच गई है, पैरा।
बोलिए, सिर्फ पैरा ही बच गई है ना लगने के लिए, तो पैरा पे C H two O H लग जाएगा और ये ओ एच यहाँ जो नीचे से एच आएगी उसके साथ पानी बना लेगा और बाहर हो जाएगा और बीच में सी एच टू लग जाएगी और इस तरह से बनेगा बैकेलाइट। बैकेलाइट एक क्रॉस्ड लिंक्ड पॉलीमर होता है हैविंग हाई मेल्टिंग पॉइंट, बहुत ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट होता है इसका। प्रेशर के कुकर के हैंडल बनाने वगैरह में, स्विचेस बनाने वगैरह में इसका यूज होता है। और इस तरह से बनेगा हमारे पास बैकेलाइट। कौन सा लाइट? बैकेलाइट। तो चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर की तरफ। मेलामाइन सुना हुआ है नाम है, आग बुझाने वाले ये जो कपड़े होते हैं उनके ऊपर मेलामाइन के वो बने होते हैं, इतना हीट रेजिस्टेंट हमारे पास ये मेलामाइन होता है। चलिए बनाते हैं, मेलामाइन को पहचान लेते हैं क्या होता है। देखिए भैया आप छह कार्बन की रिंग बना दो पहले तो, छह मेंबर्ड रिंग, ऐसा कर लोगे या नहीं कर लोगे, थोड़ी सी बड़ी बना देता हूं मैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। क्या कर दोगे बच्चे, छह मेंबर्ड रिंग बना दीजिए आप, हो गई। अब एक काम करो, यहां पर नाइट्रोजन फंसा दो, क्या फंसा दोगे यहां पर, नाइट्रोजन। फिर एक छोड़ के यहां नाइट्रोजन फंसा दीजिए, नाइट्रोजन। फिर एक छोड़ के यहां पर कौन फंसा दीजिए, नाइट्रोजन। क्लियर है। अब ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड लगा दो, एक छोड़कर एक छोड़कर एक छोड़कर डबल बॉन्ड। बोलिए ऐसा आप लगा पाएंगे या नहीं लगा पाएंगे, ठीक है कहानी। Nitrogen carbon nitrogen carbon nitrogen carbon. अब जहां जहां कार्बन है वहां वहां एन एच टू लगा दो, N H two, N H two, N H two. ये है बच्चे मेलामाइन। कौन है ये? मेलामाइन। अब इसके साथ लेंगे formaldehyde, H C double bond O H. यहां से तैयार होगा इसका मोनोमर। कौन तैयार होगा इसका? मोनोमर, ठीक है। तो देखिए अब यहां जाके मोनोमर जुड़ जाएगा, यहां से H यहां आ जाएगी और इसके साथ मोनोमर जुड़ जाएगा। तो मोनोमर बनाए एक बार, nitrogen carbon nitrogen carbon nitrogen carbon, और ऐसे एक दो तीन। यहां पर कौन अटैच है बच्चे? एन एच। यहां पर कौन अटैच है बच्चे? एन एच टू। यहां पर कौन अटैच है बच्चे? एन एच टू। अब यहां पर आ जाएगा एन एच, देखो यहां पर आ जाएगा एन एच, इसकी एक एच चली जाएगी ऑक्सीजन पे, तो इसके साथ जुड़ जाएगा कौन? सी एच टू। अब इस ऑक्सीजन पे ये एच आएगी तो देखो सी एच टू तो ये हो गया सी एच टू, अभी इस ऑक्सीजन पे आ जाएगी एच तो ये बन जाएगा ओ एच। ये तैयार हो गया बच्चे इसका मोनोमर। क्या तैयार हो गया इसका? मोनोमर, ठीक है। रेजिन भी बोल देते हैं इसको, जनरली रेजिन, रेजिन बोल देते हैं। अब यहां से हो जाएगी बच्चे पोलीमराइजेशन। क्या हो जाएगी? पोलीमराइजेशन। तो इसका पॉलीमर बनाना है आपको। चलिए फिर पॉलीमर कैसे बनाना मैं सिखा देता हूं आपको। फिर से ये एज इट इज लिख लो सारे का सारा, nitrogen carbon nitrogen carbon nitrogen carbon डबल डबल डबल, ठीक, यहाँ से एन एच, यहाँ से सी एच टू, क्या हो जाएगा? सी एच टू। बोलो ये ओ एच पॉलीमराइजेशन करने चला जाएगा, नहीं चलाएगा? यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच, तो पानी बाहर, हाँ जी सर पानी बाहर, तो सी एच टू को कर दीजिए बंद। यहाँ से सिर्फ एच जाएगी तो यहाँ पर आ जाएगा एन एच, ठीक, नीचे क्या रहेगा? N H two. This is known as melamine formaldehyde polymer. क्या कहलाएगा ये? मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर। कितनी बार आ जाएगा? एन, ठीक है। अब थोड़ा सा आपको डाउट आ रहा होगा कि सर क्या ये पॉलीमराइजेशन नहीं करेगा नीचे? अब मैंने अभी कहा कि हीट रेजिस्टेंट है, इसका मतलब ये हाई मेल्टिंग पॉइंट, इसमें स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन होगी, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन होगी तो क्रॉस लिंकेज होगी, तो हाँ जी भाई यहाँ पर भी चांसेस हैं बिल्कुल, यहाँ पर भी पॉलीमराइजेशन कर लेगा और इस तरह से क्रॉस लिंक्ड मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड हमें पॉलीमर मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर है कहानी। तो यहाँ पर हमारे पास जो कंडेंसेशन polymers थे वो होते हैं कंप्लीट। कौन से कौन से पढ़े हमने कंडेंसेशन पॉलीमर में? Nylon six six, nylon six ten, nylon six, फिर टेढ़ा टेरिलीन डेक्रोल, डेक्रोन, फिर पढ़ा हमने ग्लिप्टल, ग्लिप्टल, फिर हमने पढ़ा phenol formaldehyde polymer, novolac straight chain वाला, फिर पढ़ा हमने bakelite branched chain, sorry crossed linkage वाला, और फाइनली हमने पढ़ा मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर। अब हमारे पास इस चैप्टर में अब टॉपिक रह गया है last, that is biodegradable polymers. तो चलिए बढ़ते हैं बायोडिग्रेडेबल polymers की तरफ।